नमस्कार प्रिय दर्शकों, मैं प्रियंका आप सभी लोगों का स्वागत अभिनंदन करती हूँ। कैसे हैं आप लोग? दर्शकों, आज इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताएंगे कि आप अपने भाग्य का साथ फिर से कैसे पा सकते हैं और भाग्य का साथ पाने के लिए जीवन में सकारात्मक परिणाम प्राप्त करने के लिए किन उपायों को आप अपना सकते हैं जिससे आप लाभान्वित हों। आज हर व्यक्ति सुख सुविधाओं की तरक्की हासिल करने के लिए जीवन की भाग दौड़ में लगा हुआ है, लेकिन कई बार पूरी तरह से मेहनत करने के बावजूद भी सफलता हाथ नहीं लग पाती है और हर तरफ से ये व्यक्ति निराश हो जाता है। ऐसे में अपने भाग्य का साथ पाने के लिए और जीवन में सकारात्मक परिणाम प्राप्त करने के लिए ज्योतिष शास्त्र के अनुसार कुछ आसान उपाय होते हैं जिन्हें करके आप अपने जीवन में संपन्नता अर्जित कर सकते हैं। तो आइए जानते हैं इन खास उपायों को। तो सबसे पहले जब आप भोजन बनाते हैं तो पहली रोटी आप गौ माता के लिए निकालें और आखिरी रोटी कुत्ते के लिए निकालें। ये आपको प्रतिदिन करना है। ऐसा करने से पितृदोष भी दूर होता है और भाग्य का आपको साथ मिलता है। साथ ही आपके कार्यों में जो बाधाएं आ रही होती हैं उन बाधाओं से भी आपको मुक्ति मिल जाती है। दूसरा उपाय है कि गुरुवार का व्रत करना अत्यंत लाभदायक होता है, क्योंकि देवगुरु बृहस्पति हमारे कुंडली में यदि भाग्येश होकर के बैठे हैं तो बहुत अच्छी बात है। कुंडली में बृहस्पति ग्रह को भाग्येश भी कहा जाता है। कुंडली में गुरु ग्रह के कमजोर होने से जीवन में व्यक्ति को हर कार्य में निराशा हाथ लगती है। इसीलिए अपने भाग्य को मजबूत करने के लिए हर गुरुवार के दिन व्रत रखें, केले के पेड़ की पूजा करें, क्योंकि देवगुरु बृहस्पति धन के कारक होते हैं, संतान के कारक होते हैं, शिक्षा के कारक होते हैं। तो गुरुवार का व्रत करने से आपको हर प्रकार की संपन्नता प्राप्त होने लगेगी, सुख समृद्धि का घर में वास होगा। तीसरा उपाय है कि पक्षियों को आपको रोजाना दाना डालना चाहिए, चाहे आप अपनी इसे दिनचर्या में शामिल कर लें। तीसरा उपाय है कि आपको हर दिन पक्षियों को दाना डालना चाहिए, इसे आप अपनी दिनचर्या में शामिल कर लें, फिर देखें कि आपकी सोई हुई kismat कैसे चमकती है। इसके अलावा आपको हर दिन भगवान का दर्शन करना चाहिए, चाहे आप मंदिर जा कर के करें या आप स्नान करके आते हैं तो सबसे पहले अपने घर के मंदिर के सामने खड़े होकर के शीश अवश्य झुकाएं। ऐसा करने से आपके जीवन में सकारात्मकता का संचार होता है और शुभ फलों की प्राप्ति होती है। दोस्तों, छोटे-छोटे उपाय हमारे जीवन को बदल देते हैं। छोटे-छोटे उपाय हर व्यक्ति अपने जीवन में अपनाता है। हर दिन के कार्यों में हमारे ये उपाय शामिल होते हैं और ये बहुत आसान होते हैं, जिन्हें अपना करके हम अपने जीवन में बहुत सारी शुभताओं को हासिल कर सकते हैं। यदि आपका भी कोई विशेष प्रश्न है तो स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर कॉल करके आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए प्यार भरा नमस्कार।